Hello friends, welcome to YouTube channel of Edubiz Academy. आज के इस एपिसोड में, इस लेक्चर में हम लोग Yemen Crisis के बारे में डिस्कस करेंगे। एक्चुअल में कल 21 जनवरी 2022, 21 जनवरी 2022 को फ्राइडे का दिन है। कल फ्राइडे का दिन था। अर्ली मॉर्निंग, फ्राइडे की अर्ली मॉर्निंग को सऊदी अरेबिया ने Yemen पर, Yemen की एक सिटी है अल हुदैदा, यहाँ पर एयर स्ट्राइक की, जिसकी वजह से Yemen में पूरा का पूरा एयर इंटरनेट कनेक्टिविटी से के रिलेशन में वो ब्लैकआउट वहाँ पर हो गया। उसी समय सऊदी अरेबिया ने Yemen की सदा प्रोविंस है, साइदा प्रोविंस भी कहते हैं इसको, यहाँ पे एयर स्ट्राइक हुई। यहाँ पे एक डिटेंशन सेंटर है जहाँ पे एयर स्ट्राइक हुई, वहाँ पे काफ़ी सारे सिविलियंस इंक्लूडिंग अफ्रीकन माइग्रेंट्स, उनकी डेथ हुई। रिपोर्ट्स के अगर मानी जाए तो वहाँ पे 3 बच्चे और साथ साथ में लगभग 60 लोग सिविलियंस हैं, उनकी इस एयर स्ट्राइक में मौत हो गई। इससे कुछ दिन पहले अगर हम जाएं तो 16 जनवरी 2022 को हौदी रेबल्स, Yemen में मिलिटेंट्स हैं, मिलिटेंट ग्रुप है ये, Yemen का मिलिटेंट ग्रुप्स है हौती रेबल्स, इन्होंने यूएई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की जो अबू धाबी है, वहां पे उन्होंने ड्रोन स्ट्राइक किया और जिसमें काफी सारे लोग इंजर्ड हुए। उसमें से 2 इंडियंस भी हैं और 2 बाकी दूसरे देशों के भी हैं। ओके, जब ये हौती रेबल्स ने, हौती जो मिलिटेंट्स हैं, इन्होंने यूएई में एयर स्ट्राइक किया और ड्रोन स्ट्राइक किया सॉरी, तो फिर वहां पे Abu Dhabi national oil company की जो फैसिलिटी है वहां पर एक्सप्लोजन हो गया और उस एक्सप्लोजन में काफी सारे लोग इंजर्ड हुए और उसमें से 2 हमारे भारतीय भी थे। इससे कुछ पहले अगर हम और जाएं तो 2 जनवरी को हौती रेबल्स ने यूएई फ्लैगशिप रवाबी को हाईजैक कर लिया था।
ओके, और इसमें से 7 में जो 11 क्रू मेंबर्स थे उसमें से 7 इंडियंस थे। तो हमारे लिए ये टॉपिक इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये सब इशू हो रहा है वेस्ट एशिया में। अभी हम लोग देखेंगे पूरे मैप के थ्रू, लेकिन चूंकि हमारे इंडियन जो है माइग्रेंट्स वहाँ पे काफ़ी सारे वर्क करते हैं, तो इस क्राइसिस में इंडियंस भी अनचाहे तौर पर फंस जा रहे हैं, इंडियन सिविलियन जो वहाँ पर एज अ वर्कर की तरह काम कर रहे हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। जब ये अब हौती रेबल्स ने ड्रोन स्ट्राइक किया, हौती रेबल्स ने शिप को हाईजैक किया, तो रिटेलिएशन में सऊदी अरेबिया ने Yemen की जो कैपिटल है सना, ठीक है, वहां पे जो एयरपोर्ट है उस पर स्ट्राइक किया और एक शिप आ रहा था Yemen की तरफ, ऑयल टैंकर, उसको डाइवर्ट कर लिया सऊदी अरेबिया ने, अपने तरफ डाइवर्ट कर लिया। ये कहा जा रहा था कि इसमें सऊदी अरेबिया ने ये एलिगेशन लगाया कि ये जो शिप है इसमें काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मिलिटेंट्स की सप्लाई के लिए जा रही थी, इसलिए उसने अपनी तरफ उसको डाइवर्ट कर लिया। तो इसमें हम देख रहे हैं कि काफ़ी सारे नेशंस इन्वॉल्व हो रहे हैं। एक तरफ Yemen आ रहा है, सऊदी अरेबिया आ रहा है और यूएई आ रहा है, और इन सब में हमारे इंडियन वर्कर्स फंस जा रहे हैं इस क्राइसिस में, उनको काफी नुकसान हो रहा है। अब हम लोग जो हमने अभी जस्ट मैंने लिखा, एक हम लोग जहां पे क्राइसिस चल रही है Yemen Crisis, उसकी एक बार हम लोग ज्योग्राफिकल सिचुएशन देख लेते हैं ताकि इस क्राइसिस को समझने में हम लोगों को और आसानी हो। देखेंगे जो Yemen की बात चल रही है, एक सेकेंड, ये जो पूरा का पूरा रीजन है, ये जो पूरा का पूरा रीजन दिखाई दे रहा है, इसको ये वेस्ट एशिया के अंडर आता है, ये वेस्ट एशिया के अंडर आता है। और यहाँ पे जो क्राइसिस चल रही है वो यहाँ पे चल रही है, देखेंगे आप लोग Yemen पर ये क्राइसिस चल रही है, ठीक है, हाँ, और ठीक, सऊदी अरेबिया यहाँ पर है, यूएई यहाँ पर है। यहाँ पर इस फिगर में, इस मैप में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और नोटिस करेंगे कि यहाँ पर देखिएगा रेड सी है, रेड सी स्वेज कैनाल से यूरोप की तरफ ये कनेक्टिविटी बढ़ाता है। यहाँ पर है बाब अल मंदब, ये एक स्ट्रेट का नाम है। और आगे जाके देखेंगे तो गल्फ ऑफ आदेन है, गल्फ ऑफ आदेन। और आगे जाएंगे तो हमारा क्या पड़ रहा है, अरब सागर पड़ रहा है। वहीं हम इधर जाएं तो हम लोगों को क्या दिख रहा है, गल्फ ऑफ ओमान दिख रहा है, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज दिख रहा है और पर्शियन गल्फ दिख रहा है। ठीक है, तो इन सब चीजों को हम लोग ध्यान में रखेंगे तो ये पूरी की पूरी क्राइसिस हम लोगों को समझ में आ जाएगी। मैं फिर से एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, पर्शियन गल्फ, और यहाँ पर पर्शियन गल्फ इधर क्या है, मेरा ईरान है। तो किस तरीके से जियोपॉलिटिकल सिचुएशन जो है इस Yemen Crisis को बढ़ा रही है, ये हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। एक तरफ ईरान दिख रहा है, सऊदी अरेबिया दिख रहा है, Yemen दिख रहा है, यूएई दिख रहा है। अगर हम स्टेट्स की बात करें, ओशन की बात करें, तो हमें पर्शियन गल्फ ध्यान में रखना पड़ेगा, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज ध्यान में रखना पड़ेगा, हम लोग गल्फ ऑफ ओमान ध्यान में रखना पड़ेगा, हम लोग को गल्फ ऑफ आदेन ध्यान में रखना पड़ेगा जो अरब सी से कनेक्टेड है। आगे चल के देखेंगे एक और स्ट्रेट है बाब अल मंदब, आगे चल के देख रहे हैं रेड सी है, उसके हम थोड़ा सा और आगे देखें तो स्वेज कैनाल के थ्रू हम लोग इससे यूरोप से भी कनेक्ट हो रहे हैं। मतलब यहाँ से बहुत मेजर कार्गो ट्रैफिक फ्लो करता है। तो इस पूरी सिचुएशन को देखकर हम लोग इस क्राइसिस को समझने की कोशिश करते हैं। एक बार हम लोग अपने Yemen को भी देख लेते हैं कि कहाँ पर कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्रोविंसेस हैं, यहाँ पर कौन कौन से इंपॉर्टेंट शहर हैं। ये Yemen की बात कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पर जो देखने की चीज जो है इंपॉर्टेंट है वो है हमारी यहाँ पर सना, ठीक है, अल हुदैदा, सादा, ठीक, और यहाँ पे ताएज देख रहे हैं हम लोग, आदेन देख रहे हैं और अल महरा, अल महरा। तो कहा हर एक Yemen का, यूएई का, सऊदी अरेबिया का पर्टिकुलर मोटिवेशन है अलग अलग प्रोविंसेस में, ये चीज हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। अगर हम लोग अब Yemen की हिस्ट्री में जाएं तो हम लोग देखेंगे कि 1978 से 2012 तक जब अरब स्प्रिंग, आप लोग अगर देखेंगे तो अरब स्प्रिंग आई थी, अरब में क्रांति आई थी, तो 1978 से 2012 तक अली अब्दुल्ला सालेह ये यहाँ पर रूल कर रहे थे। अरब स्प्रिंग के दौरान इनको यहाँ से हटा दिया गया, लेकिन इन्होंने इनको Yemen में रहने की इजाजत भी मिल गई थी, अलाउ कर दिया गया, और इन्होंने करप्शन के थ्रू जितना भी पैसा इकट्ठा किया था वो इनसे छीना नहीं गया, वो इनको दे दिया गया। तो इससे हमें समझ में आ रहा है, हालांकि ये हट गए लेकिन कहीं ना कहीं Yemen की और पूरे वेस्ट एशिया में इनका जो पोजीशन है, उन्होंने अपनी पोजीशन को मेंटेन रखा, जो हम देखेंगे किस तरीके से Yemen Crisis को बढ़ा रहा है। अली अब्दुल्ला सालेह के बाद जब 2012 में ये इनको हटा दिया गया तो उनके सक्सेसर आए Abd Rabbo Mansour Hadi. He is a weak person and weak, he formed a very weak government. He formed a very weak government. तो इसका फायदा उठाया गया कि Yemen में जो शिया कम्युनिटी है, यहाँ पे हम लोग देख रहे होंगे Yemen में जो शिया या फिर जैदी कम्युनिटी है, Yemen में शिया जो जैदी कम्युनिटी है, जो सालेह के अंडर, जो सालेह गवर्नमेंट थी उनके अंडर ये काफी मार्जिनलाइज थी पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली। लेकिन जब मंसूर हादी की गवर्नमेंट आई तो ये क्योंकि खुद ही वीक गवर्नमेंट थी, तो ये शिया और जैदी कम्युनिटी ये ऊपर उठ के आई और इन्होंने विद्रोह शुरू कर दिया। जनवरी 2015 को शिया और जैदी कम्युनिटी ने मिलकर जो Yemen की कैपिटल है वहां पर उन्होंने अटैक किया और उस पर कंट्रोल कर लिया। आगे देखते हैं हम लोग, जब ये चीज हो गई, जब जनवरी 2015 को जैदी कम्युनिटी, शिया कम्युनिटी ने जो कोर है हौदी रेबल्स का, उन्होंने Yemen की जो कैपिटल है सना पर उस पर कब्जा कर लिया, तो उसकी वजह से सऊदी अरेबिया को काफी खतरा महसूस हुआ, क्योंकि यहाँ पे हम लोग नोटिस कर रहे होंगे कि सना और सऊदी अरेबिया में ज्यादा डिस्टेंस नहीं है। सऊदी अरेबिया को क्या लग रहा है, क्या लगा उस समय कि शिया कम्युनिटी जो जैदी कम्युनिटी है, इनका एफिलिएशन किससे है? ईरान से, क्योंकि ईरान में भी जो गवर्नमेंट है वो किसकी है? शिया कम्युनिटी की गवर्नमेंट है। तो सऊदी अरेबिया नहीं चाहता कि उसके जस्ट बगल में कुछ डिस्टेंस दूर शिया कम्युनिटी का होल्ड होए, और यहाँ पर शिया कम्युनिटी है मतलब क्या है, कहीं ना कहीं ईरान का होल्ड सऊदी अरेबिया के बहुत पास होने की पॉसिबिलिटी सऊदी अरेबिया को दिख रही थी।
तो ये सब सिचुएशन देखते हुए जैसे ही जनवरी 2015 में हौती रेबल्स ने सना पे कब्जा किया, तुरंत ही मार्च 26 2015 को सऊदी अरेबिया ने Yemen पर बॉम्बार्डिंग या फिर उस पर एयर स्ट्राइक्स करना शुरू किया और वो अभी तक कंटिन्यू है। अगर हम स्टैटिस्टिक्स देखें कि 2015 से 2021 के बीच में तो सऊदी अरेबिया ने 25,000 एयर स्ट्राइक किए हैं। उसके रिटेलिएशन में जो हौती रेबल्स हैं उन्होंने लगभग 4,000 मिसाइल या फिर ड्रोन स्ट्राइक की हैं। तो हम लोग ये देख रहे हैं कि दोनों ही तरफ से इस क्राइसिस को बढ़ाया जा रहा है, कोई भी समझौते की तरफ नहीं जा रहा है। अब सऊदी अरेबिया और Yemen, सऊदी अरेबिया और हौती के बीच में जो झगड़ा चल रहा है उसकी वजह से हौती और ईरान में काफी ज्यादा उनकी काफी मजबूती बढ़ जा रही है, क्योंकि दोनों कहीं ना कहीं शिया कम्युनिटी को बिलोंग कर रहे हैं और एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक, अब देखिए क्या हो रहा है कि 7 साल से ये पॉलिटिकल क्राइसिस, जियोपॉलिटिकल क्राइसिस चल रही है और जिसकी वजह से हर देश इस क्राइसिस से अपना कुछ ना कुछ फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। हर देश माने कि जैसे समझ लीजिए इसमें कौन कौन से देश इन्वॉल्व हैं, Yemen में Houthi rebels, Saudi Arabia, Iran, UAE। तो हर कोई ट्राई कर रहा है कि इस क्राइसिस से वो अपने लिए कुछ एडवांटेज उठा ले। इसमें जो पॉइंट ऑफ फोकस है वो है हमारा हुदैदा। पॉइंट ऑफ फोकस क्या है हमारा? हुदैदा, अल हुदैदा। यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं अल हुदैदा। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि अल हुदैदा के पास जस्ट हमने देखा था यहाँ पे था एक स्टेट था बाबेल मंदब, स्टेट है बाबेल मंदब। तो बाबेल मंदब किससे कनेक्ट होता है? गल्फ ऑफ आदेन और अरेबियन सी से। देखेंगे हम लोग, ठीक है, अरेबियन सी से गल्फ ऑफ आदेन गए, आदेन से बाबेल मंदब गए, बाबेल मंदब से रेड सी गए और रेड सी से हम लोग सुएज कैनाल और वहां से हम लोग यूरोप की तरफ चले जाते हैं। तो ये हम लोग देख रहे हैं कि कनेक्टिविटी किस तरफ से हो रही है। अगर अल हुदैदा पर कंट्रोल है तो ये पूरे के पूरे सी रूट पर कंट्रोल हो जाएगा।
ठीक, यहाँ पे एक चीज हम लोग नोटिस करते हैं, बाब एल मंदब है, it is the fourth busiest shipping choke point in the world. मतलब यहाँ पे ये चोक पॉइंट होता है, मतलब जहां पर जाकर सारे के सारे कार्गो को यहीं से निकलना पड़ेगा आगे बढ़ने के लिए, उसको हम चोक पॉइंट कहते हैं। It is the fourth busiest shipping choke point in the world. और यहाँ से 4% ऑफ वर्ल्ड्स ऑयल सप्लाई यहाँ से पास होती है। और अगर मुझे यूरोप से एशिया जाना है या एशिया से यूरोप जाना है तो सबसे फास्टेस्ट रूट ये है, सबसे फास्टेस्ट रूट मेरा ये पड़ रहा है। तो everybody is trying to hold their control, to gain control over Al Hudaydah. आगे देखते हैं हम लोग, अब हुआ क्या, अल हुदैदा तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ साथ में एक और शहर इंपॉर्टेंट है, that is Taiz. ये शहर भी काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जस्ट ये जैसे अल हुदैदा है वैसे ही ये बाबल बंदर के काफी पास में ये प्रेजेंट है। हालांकि ताइज पर अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करूं तो ताइज पर हाउती रेबल्स का कब्जा है, ठीक। लेकिन अगर मैं देखूं कि इसके अगर मैं वेस्ट में जाके देखूं, वेस्ट पर, तो यहां पर सऊदी अरेबिया के इस्लामिस्ट पार्टनर, इसके जस्ट वेस्ट में सऊदी अरेबिया के इस्लामिस्ट पार्टनर का कंट्रोल है। मैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिख देते हैं, ये ताइज है, ठीक है। और इसके जस्ट अगर मैं देखूं इसके साउथ में, वेस्ट में तो इस्लामिस्ट पार्टनर हो गए, इसके साउथ में UAE supported Southern Transition Council है, सदर्न ट्रांजिशन काउंसिल का कब्जा है। तो हालांकि इस हाउती पर, सॉरी ताइज पर हाउती का कब्जा है, लेकिन ये एक तरफ से इस्लामिस्ट पार्टनर सऊदी अरेबिया से घिरा हुआ है और दूसरी तरफ से साउथ में UAE supported Southern Transition Council का कब्जा है। और ये इसका कब्जा किस पर है, यहाँ पे देखेंगे हम लोग, इधर आदेन है, इधर देखेंगे हम लोग आदेन, तो आदेन पे चल रहा है सदर्न ट्रांजिशन काउंसिल का कब्जा चल रहा है। तो इंटेंस फाइटिंग चल रही है to gain the control of this trade route. Al Hudaydah पर भी फाइट चल रही है, ताइज पर हाउती का कब्जा है, लेकिन उसके वेस्ट में और साउथ में इस्लामिस्ट पार्टनर और सदर्न ट्रांजिशन काउंसिल का कब्जा है। सदर्न ट्रांजिशन काउंसिल आदेन पर कब्जा किए हुए है। तो everybody is focusing their attention on this trade route. इस क्राइसिस में हर एक कोई अपना फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है।
ठीक है, साथ साथ में हो क्या रहा है, हम लोग ये चीज पहले भी नोटिस की हम लोगों ने लास्ट स्लाइड में, इस स्लाइड में हम लोग ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि इस पूरी क्राइसिस में पूरे Yemen पर सऊदी अरेबिया और यूएई अपना होल्ड बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और सबका फोकस कहाँ पे जा रहा है, बाबेल मंदब स्ट्रेट पर फोकस जा रहा है। यूएई जो है उसने ऑलरेडी काफी जगह अपना स्ट्रेटेजिक और मिलिट्री पोस्ट वो बना चुका है, कंट्रोल उसके काफी हो चुके हैं। जैसे कि देखेंगे हम लोग, ये मेरा रेड सी जा रहा है, ये मेरा रेड सी है, इसके जस्ट वेस्ट में अफ्रीका में एरिशिया है, वहां पे इसका होल्ड हो चुका है। ठीक है, एरिशिया के नीचे जो सोमालिया है वहां पर सोमाली लैंड दिख रहा है और पुंट लैंड दिख रहा है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर भी इसके मिलिट्री बेसिस स्टैब्लिश हो चुके हैं, एरिशिया पे, सोमालिया, सोमाली लैंड पर और पुंटलैंड, सोमाली लैंड और पुंटलैंड सोमालिया का पार्ट है जहां पे अभी काफी ज्यादा डिस्टर्बेंस चल रहा है। तो एरिशिया, पुंटलैंड, सोमाली लैंड, इन सब जगह Yemen का होल्ड चल रहा है। और Yemen में, सॉरी Yemen का होल्ड नहीं, रियली सॉरी, सो एरिशिया, सोमालीलैंड और पुंटलैंड पर यूएई का होल्ड चल रहा है। और Yemen में आदेन और मोका, यहाँ पर भी यूएई ने अपना कंट्रोल कर रखा है। ठीक, आगे देखते हैं हम लोग कि इन सब जगह पे कंट्रोल करने का मेन ऑब्जेक्टिव, फिर से बात वही है, यहाँ पर फिर से वही चीज रिपीट हो रही है कि बाबेल मंदब और यहाँ पे एक आइलैंड है सुकुत्रा आइलैंड जो गल्फ ऑफ आदेन के पास में है, इस पर कब्जा करने का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि मिलिट्री और ट्रेड रूट दोनों ही तरीके से यूएई का पूरा का पूरा इस पर होल्ड हो जाए। ठीक, अब देखिए क्या हो रहा है, इस तरफ तो यूएई अपना पूरा फोकस कर रहा है, लेकिन सऊदी अरेबिया का फोकस इस तरफ नहीं होके वो अपना फोकस कर रहा है अल माहिरा पे। वो अपना फोकस कहाँ पे कर रहा है? अल माहिरा पे फोकस कर रहा है, जो यहाँ पर किसके पास है? गल्फ ऑफ आदेन और यहाँ पे अरब सी, गल्फ ऑफ आदेन और अरब सी, इन दोनों को वो टच करता है। हाँ, एक्चुअल में उसका फोकस यहाँ पे अल माहिरा की तरफ इसलिए हो रहा है क्योंकि अल माहिरा के पास यहाँ पर एक निश्तुन पोर्ट है।
अल माहिरा पर निश्तुन पोर्ट है। तो सऊदी अरेबिया चाह रहा है कि अपने ईस्टर्न प्रोविंस से वो पाइपलाइन इस पोर्ट के थ्रू वो आगे वो ट्रांसपोर्ट कर दे, मतलब अपना पाइप, अपने जो ऑयल है वो ईस्टर्न रीजन से वो कहाँ पे ले जाए, निश्तुन पोर्ट से, और वहां से वो एक्सपोर्ट अलग अलग जगह अपना वो ऑयल कर दे। सऊदी अरेबिया ये चाह रहा है कि वो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज को अवॉइड करे, क्योंकि जब कभी अगर लड़ाई हुई किसके बीच में, सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में, तो ईरान का होल्ड स्ट्रेट ऑफ होर्मुज पर ज्यादा है, तो उसके वो ट्रेड रूट्स को ब्लॉक कर सकता है। तो फ्यूचर जो कॉन्फ्लिक्ट को देखते हुए, उसकी पॉसिबिलिटी देखते हुए सऊदी अरेबिया ये ट्राई कर रहा है कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज को अवॉइड करे और अपने ईस्टर्न रीजन की जो ऑयल है वो पाइपलाइन के थ्रू वो निशुन पोर्ट के थ्रू वो एक्सपोर्ट कर दे। ठीक है, अभी फिलहाल जो मेन जो लड़ाई चल रही है वो चल रही है हमारी कहां पर, मारिब पर कंट्रोल करने की। यहाँ पे दिख रहा होगा ये प्रोविंस है मारिब, इस पर कंट्रोल करने की कोशिश चल रही है। हौदी रेबल्स पूरा ट्राई कर रहे हैं इस पर कंट्रोल कर लें। क्यों कर, इसका मेन रीजन ये है कि यहाँ पर मारिब पे 90% ऑफ ऑयल रिजर्व्स हैं ऑफ Yemen. Yemen के 90% ऑयल रिजर्व कहां पर है, मारिब पे है। तो हौती रेबल्स वो ट्राई कर रहे हैं कि इस पर कब्जा कर लें। एक और उनका ऑब्जेक्टिव है कि अगर उन्होंने मारिब पर कंट्रोल कर लिया तो फिर वो पूरा जो नॉर्थ Yemen है उस पर उनका पूरा का पूरा होल्ड हो जाएगा। ठीक है, पहले के टाइम पर नॉर्थ Yemen और साउथ Yemen अलग थे। 1990 में नॉर्थ Yemen और साउथ Yemen को यूनिफिकेशन हो गया था उनका। ठीक, हौती रेबल्स का मारिब पर कंट्रोल करने का मेन ऑब्जेक्टिव यह है कि वो नॉर्थ Yemen पर पूरा अपना होल्ड बना ले। ठीक है, उससे होगा क्या कि एक बार उन्होंने नॉर्थ Yemen पर होल्ड बना लिया तो उनका स्ट्रेटेजिकली एक इंपॉर्टेंट पोजीशन मिल गई, उनको ऑयल रिजर्व्स और एक एक्स्ट्रा एज मिल जाएगा over Saudi Arabia and UAE। दूसरी बात क्या हो रही है, उनको एक फंक्शनल एडमिनिस्ट्रेशन स्टैब्लिश कर लेंगे, क्योंकि ऑयल रिजर्व आ जाएगा तो फिर उनके पास फंड्स आ जाएंगे और एक फंक्शनल एडमिनिस्ट्रेटिव वो मशीनरी को स्टैब्लिश कर सकते हैं। और वो ये ट्राई कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी मारिब पर कंट्रोल करने के बाद वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को इन्वॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ताकि उनको इन्वॉल्व करके वो ये ट्राई करेंगे कि सारे के सारे कॉन्फ्लिक्ट अब यहीं का यहीं रुक जाए। ठीक है, इस पूरी क्राइसिस में यूएई ये चाह रहा है कि नॉर्थ Yemen और साउथ Yemen अलग हो जाएं। नॉर्थ Yemen और साउथ Yemen अलग हो जाएंगे तो यूएई के पास बाब एल मंदब पर होल्ड उसका बढ़ेगा। एक तरफ तो हम यूएई को देख रहे हैं, दूसरी तरफ अगर हम सऊदी अरेबिया को देखें तो सऊदी अरेबिया ये बिल्कुल नहीं चाहेगा कि नॉर्थ Yemen और साउथ Yemen अलग अलग हों। हाँ, क्योंकि अगर नॉर्थ Yemen साउथ Yemen अलग अलग हो गए तो नॉर्थ Yemen पर किसका होल्ड हो जाएगा? साउथ Yemen पर तो होल्ड है ही, नॉर्थ Yemen पर भी होल्ड हो जाएगा हौती रेबल्स का। और हौती रेबल्स कौन है? शिया कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं। तो सऊदी अरेबिया बिल्कुल नहीं चाहेगा कि उसके just across the border Shia community का होल्ड हो और डी फैक्टो होल्ड किसका हो जाएगा? ईरान का उस पर डी फैक्टो होल्ड हो जाएगा। तो सऊदी अरेबिया को कहीं ना कहीं ये ईरान से खतरा महसूस हो रहा है, इसीलिए वो हौती रेबल्स का विद्रोह कर रहा है। अब लेकिन इस पूरे क्राइसिस में जो सबसे ज्यादा जिनको हार्म हो रहा है वो अभी नेग्लेक्टेड पिक्चर, वो उनकी पिक्चर में आ ही नहीं रहे हैं। सबसे ज्यादा इसमें जो सबको हार्म हो रहा है वो Yemen के सिविलियंस हैं। लास्ट जो 7 इयर्स की जो ये क्राइसिस आ रही है, इसमें एक एस्टिमेट ये लगाया गया है कि अभी तक लगभग 3,50,000 यमनी सिविलियंस की डेथ हो चुकी है। और मतलब कि ये बहुत ही गौर करने वाली बात है, इसमें से 60% जो डेथ हुई है वो क्लीन वाटर की अनअवेलेबिलिटी, फूड की कमी की वजह से और हेल्थ फैसिलिटी की कमी की वजह से उनकी डेथ हुई है। इस पूरे क्राइसिस का रिजल्ट ये रहा है कि लगभग 75%, more than 75% of Yemen now lives below poverty line. Poverty line के वो नीचे रह रहे हैं। तो बहुत ही खराब स्थिति आ चुकी है इस पूरे Yemen Crisis में यमनी सिविलियंस की। तो इंडिया को, क्योंकि वहाँ पे इंडियन वर्कर्स भी इन्वॉल्व हो जा रहे हैं, इंडिया को और पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी को इंक्लूडिंग यूएनओ को ये चाहिए कि इस पूरे क्राइसिस में वो इन्वॉल्व हों और जल्दी से जल्दी इस क्राइसिस का सॉल्यूशन निकाला जाए, ताकि सिविलियंस इस पूरे क्राइसिस से जल्दी से जल्दी उभरें, उनको हेल्थ केयर फैसिलिटी दी जाए, उनको खाने को खाना दिया जाए, पीने के लिए साफ पानी दिया जाए, रहने के उनको घर जो है वो रिकंस्ट्रक्ट करवाए जाए। तो पूरे की पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी को चाहिए कि जल्दी से जल्दी इस क्राइसिस को खत्म किया जाए और नैरो स्ट्रेटेजिक जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट से हर देश बचे। I hope आप लोगों को ये जो क्राइसिस, Yemen Crisis के जो समझ है वो ज़्यादा अच्छी डेवलप हुई होगी। हमें एज अ लर्नेड पर्सन्स हम सबको ये चीज़ पता होनी चाहिए ताकि हम सभी लोग एज अ सिविल सोसाइटी एक प्रेशर ग्रुप की तरह काम कर सकें और government, national as well as international government सब पर प्रेशर किया जाए। उस प्रेशर के थ्रू जो Yemen के जो सिविलियंस हैं वो इस क्राइसिस से जल्दी से जल्दी निकल पाएँ। कोई और आपको कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं, तो इसके बारे में और डिस्कस किया जाएगा। ऐसे ही Current Affairs के न्यूज़ के लिए आप हमारे Edubiz Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपके जो भी नोटिफिकेशन आए वो आप लोगों को मिले। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन I think कि मैक्सिमम लोगों के पास पहुंचनी चाहिए और सभी लोगों को एज अ अवेयर सिविलियंस हम लोगों को बनना चाहिए। ठीक है, thank you.